Good morning everyone, welcome back to parama kurmi vlog। और कैसे हो आप सब? Hope you all are doing well. हम लोग भी ठीक ठाक है। सुबह का छः बज रहा है। आज थोड़ा सा लेट उठी हूँ क्योंकि आज फ्राइडे है, कल मैं का छुट्टी है, सैटरडे है। तो फ्राइडे क्या होता है ना कि थोड़ा सा लेट ही उठती हूँ क्योंकि खाना मतलब lunch बॉक्स एज सच कुछ मैं बनाऊँगी नहीं, आज सोची थी। कल रात को थोड़ी सी मटर की सब्ज़ी बनाई थी, वो मैं इनके लिए रखा हुआ था और दो चार रोटियाँ बना दूँगी, that's it. आज इसलिए एकदम लेट उठी हूँ, पौने छः बजे, अभी छः के करीब हो रहा है। तो बस हरी मिर्च हटा हटा के मैं फेंक रही हूँ, मैं देख रही हूँ कि हरी मिर्च चला ना जाए। तो फ़िलहाल यहाँ पे मैं आटा लगा रही हूँ फटाफट से। और सुबह सुबह एकदम से उठ के ना मुझसे बातें नहीं होती है, बहुत मतलब होता है ना कि मूड स्विंग टाइप का एक होता है कि क्या बातें ही नहीं कर सकती हूँ मैं। तो फ़िलहाल कभी-कभी कर भी लेती हूँ बातें शातें, अच्छी लगती है। तो फ़िलहाल लेट उठने की वजह से क्या हुआ ना कि मुझे सच में आज बहुत लेट हो गई। तो इतना लेट हो गया था तो मैं सोच रही थी कि काश मैं पाँच दस पंद्रह में उठ जाती। तो इसीलिए ना फटाफट खाना बना रही हूँ और मतलब lunch बॉक्स का प्रेप कर रही हूँ क्योंकि इसके बाद से सब कोई उठ भी जाएगा, फिर चाय बनाना है। और आजकल ना मैं इनको थोड़ा सा जल्दी स्कूल भेजना पड़ रहा है क्योंकि उसका स्कूल का गेट होता है ना कि एक टाइमिंग के बाद बंद हो जाता है। तो इसलिए मैं यहाँ पे जल्दी जल्दी रोटियाँ सेक रही हूँ। और ये सारी रोटियाँ हैं ना ज़्यादा नहीं फूलेंगे क्योंकि ये मल्टीग्रेन आटा का रोटियाँ हैं, सिर्फ गेहूँ का आटा का रोटी नहीं है। तो सिर्फ गेहूँ का आटा का होने से ना बस अब फूल जाते हैं। और मैं रूम में गई थी देखने के लिए, आवाज़ें आ रही थी, तो हस्बैंड भी उठ गए, मयंक भी उठ गया है। तो बस मयंक का कल से जीत लगाया था कि मम्मा मुझे टैंग लेके जाना है आज। तो मैंने भी सोचा कि हाँ चलो भाई सही है कि तुम टैंग लेके जाओगे, क्योंकि आज उन लोग का थोड़ा सा पीटी वगैरह होता है ना फ्राइडे को, तो वो बच्चा थक जाता है। तो इसीलिए आज मैंने दो दो बॉटल ही दे दिया, नहीं तो इस कुछ दिन से अगर आप लोग पुराने वक्त से मुझे देख रहे हो तो पता ही है कि इस कुछ दिन से ना मैं एक ही बॉटल दे रही थी, वो टैंग या रसना कुछ भी लेके जाने नहीं मांग रहा था। तो फ़िलहाल हस्बैंड उठ गए हैं और मैं चढ़ा चुकी हूँ यहाँ पे चाय, और चाय बना लूँगी फटाफट से क्योंकि मैं और हस्बैंड अभी बैठ के थोड़ा सा दस पंद्रह मिनट का ब्रेक लेंगे क्योंकि सुबह से काम कर रही हूँ मैं। इस टाइम होता है ना कि हम दोनों थोड़ा सा सुकून से आराम से बैठ के थोड़ा सा चाय वाय पीते हैं। तो बस यहाँ पे चाय मैंने चढ़ा दिया, हस्बैंड का चाय तो निकाल दी मैंने, हो गया उनका, क्योंकि वो तो ब्लैक टी पीते हैं तो टेंशन वाली बात नहीं है। लेकिन मेरी तो दूध वाली चाय चाहिए सुबह में, नहीं तो बस क्या होता है ना कि दिमाग जो होता है ना सर पकड़ लेता है मेरा, दर्द होना स्टार्ट हो जाता है। तो बस ये एक आदत की बात है। बहुत कोई मुझे बोला था इतना चाय मत पिया कीजिए दी, लेकिन क्या ही करूँ। और देखिए चाय बनाए और रूम पे आई तो बाहर आई तो बाहर का नज़ारा मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। ये देखिए ये दुर्गा पूजा का मार्केट ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है तो वही मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। और ये देखिए पौने सात बज रहा है अभी फ़िलहाल। और हस्बैंड भी कहते नीचे तो वो आ गए तो गुड मॉर्निंग बोल रहे थे आप लोगों को। और बस मैं इनको मैंने रेडी कर दिया है बहुत ही जल्दी जल्दी। तो चाय पीने के लिए आज सिर्फ और सिर्फ दस मिनट का ब्रेक लिए, दो मतलब दूसरा दिन पंद्रह बीस मिनट तो हो ही जाते, लेकिन आज पौने सात हो रहा था तो ऑलरेडी टाइम घड़ी का कांटा तो दौड़ भागने लगा था। तो फ़िलहाल यहाँ पे मैं इनका मैं शूज़ लेस बांध रही हूँ और उसका जो टाई है ना वो खुल गया था, तो हस्बैंड को बोले कि आप ये काम कर दो तो मैं वो काम करती हूँ। बस दोनों मिलकर जुट गए मैं इनको रेडी करने में। सच में वही लेके हम लोग बहुत हंस रहे थे, बातें कर रहे थे कि देखो एक एक जनी को रेडी करने में, मतलब हम लोग जैसे बोलते हैं एक जनी को रेडी करने में चार जनी जुट गया है हम लोग, तो वही चल रहा था हम लोगों का यहाँ पे। थोड़ा सा मजाक मस्ती भी चल रहा था साथ साथ में। तो बस वही मैं को रेडी किए और मैं बड़ा एंजॉय करता है ये सब चीज़ की। <laughs> चलो सबको ही मिल के उसको बहुत अच्छा रॉयल वाली ट्रीटमेंट दे रही है, क्योंकि वो उसका टाई लगा रहा है पापा, मैं उसका लेस बांध रही हूँ, तो बस हम लोग तो भाग दौड़ करने लगते हैं। तो फ़िलहाल मयंक हो गया है रेडी और ये देखिए चुपके से आके फ्रिज से ठंडा पानी निकाल के पी रहा है। सामने एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाला है, वही मैं बोल रही हूँ कि आप ठंडा पानी इतना मत पिया करो। अब फ्रिज में पानी रखना बंद करना पड़ेगा, सच बता रही हूँ। एक्चुअली क्या होता है ना, मैं किचन में काम करती हूँ ना, बहुत गर्मी लग जाती है, तो बस फ्रिज से निकाल के ठंडा पानी पी लेती हूँ कभी-कभी। तो कभी-कभी क्या हर रोज़ ही हो जाता है और ये इसका पूरे पूरा फ़ायदा मयंक उठाता है, तो वो भी ठंडा पानी पी लेता है।
Everyone.
गुड मॉर्निंग छोना, मेरा छोना भी स्कूल जा रहा है।
हाँ।
स्कूल जा रहा है।
हाँ।
चलो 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 चलो, लेट हो रहा है। तो जी मयंक का यहाँ पे पूरा मयंक रेडी हो चुका है, मस्ती का मूड में है। तो बस मयंक चला गया स्कूल और मैं आ गई हूँ फटाफट से किचन में breakfast बनाने के लिए, क्योंकि हस्बैंड को भी निकलना है। बस एक सिंपल सा भाजी बनाऊंगी, भिंडी आलू का भाजी और दाल बना दूंगी, साथ में रोटियां सेक दूंगी चार पांच। तो बस हस्बैंड का breakfast हो जाएगा। तो उस झोंक में मैं भी breakfast कर लूँगी और सेम चीज़ें, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और अभी तो मम्मी है नहीं घर पे, वो गई है नानी के यहाँ, तो बस हम दोनों का ही breakfast बनने हैं। और मैं सोच रही हूँ ना कि ये breakfast के साथ साथ lunch में भी यही रख दूँ, क्योंकि मैं को भिंडी बड़ा पसंद है। किसी भी सूरत पे आप भिंडी उसको दे दो, वो उसको खाना ही है भिंडी। और lunch बॉक्स में भी जब भिंडी देती हूँ ना कि पूरा भिंडी वो खा के, भलो एक रोटी वो छोड़ दे, लेकिन पूरा भिंडी वो खा के आता है। और दो चार दिन ना दूँ ना तो बोलने लगता है कि मम्मा भिंडी आपने नहीं दिया है lunch बॉक्स में। तो फ़िलहाल यहाँ पे भाजी का तरह आलू कट कर रही हूँ मैं, इसके साथ साथ भिंडी भी कट कर लूँगी मैं थोड़ी देर में। तो फ़िलहाल यहाँ पे आलू कट करने लगी हूँ। ये आधा आलू ना भुजिया के लिए छोड़ दूंगी और आधा आलू मैं भिंडी आलू का भुजिया बना लूँगी। तो इससे क्या होगा कि मेरा थोड़ी सी हेल्प हो जाएगा कि मैं रात को ना, रात का भुजिया अभी भी बना के रख दूँगी रोटी के साथ जो हम लोग खाएंगे। मैं ना सुबह में ही प्लान कर लेती हूँ। और ये आज का जो भिंडी बना है, सुबह में मैं का lunch बॉक्स किया है, ये ना मैं एक दिन पहले या दो दिन पहले प्लान करके रख देती हूँ कि मुझे ये करना है। तो मुझे ना खाना बनाने के समय पे ना सोचना नहीं पड़ता है कि भाई क्या बनाऊँ, इसमें दस मिनट टाइम जाता है। तो इसलिए ना मैं पहले से ही डिसाइड करते करके रखती हूँ कि मुझे ये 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 चीज़ बनानी है। तो इसलिए ना मुझे टाइम नहीं लगता है ज़्यादा। आप लोग पूछ रहे थे ना कि दी आप आ, मतलब इस तरह से कैसे फटाफट से सोचते नहीं हो, बना लेते हो, क्योंकि मैं दो तीन दिन पहले से ना प्लानिंग कर लेती हूँ कि मुझे ये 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 चीज़ बनानी है, तो उसका अकॉर्डिंग मैं काम करती हूँ। और फ्रिज में भी सामान देख लेती हूँ। ये भी बात है कि फ्रिज में अगर सामान ना रहे तो मैं सामान देख लेती हूँ फ्रिज में है कि नहीं है, उस अकॉर्डिंग मैं शेड्यूल तैयार करती हूँ कि मुझे ये ये चीज़ बनानी है, तो बस वैसे ही बना देती हूँ। इसीलिए ना अगर आपका दिमाग में कोई भी चीज़ रहेगा ना माइंड में, तो आप वो चीज़ इम्प्लीमेंट ज़रूर कर दोगे। लेकिन अगर दिमाग में ही कुछ ना रहे तो सोचने में ही दस पंद्रह मिनट लग जाता है। कभी कभी तो आधे घंटे के ऊपर हो जाता था मेरा कि क्या बनाऊँ मैं सोचने के लिए। फ़िलहाल दाल में जो मसूर की दाल होती है ना, धुली हुई मसूर की दाल, वो वाली दाल मैं यहाँ पे चढ़ा रही हूँ। और बस साथ में भिंडी आलू का भुजिया चढ़ा दूँगी, साथ में रोटियाँ सेक लूँगी। ये मेरा आ, कल रात का ही प्लान था कि फ्रिज में भिंडी है तो मैं कल breakfast में भिंडी बनाऊँगी। मैं से पूछा था तो मैं मना कर दिया, बोला नहीं मैं दोपहर को खा लूँगा मम्मा, हमको घुगनी मटर दे दो। तो मटर तो बना हुआ ही था कल रात का, तो उसी को ही मैंने सुखा के थोड़ा सा उसको दे दिया। ये तो मैं हर रोज़ करती हूँ, आप लोगों को तो पता ही है कि उसको मटर या लंगर दाल मैं कैसे देती हूँ एकदम सुखा के। अगर नहीं पता हो तो आप लोग जाके मेरा पुराना वीडियो देख सकते हैं, उसी में है। तो बस फ़िलहाल यहाँ पे मैंने थोड़ी सी कढ़ाई मतलब पैन ले ली, उसमें लिया है ज़ीरा और उसमें ना थोड़ी सी ज़ीरा फ्लैटर करने लगी तो बस मैं यहाँ पे आलू जो है उसको मैंने छौंक लगा दिया पैन में ही। और इसके साथ साथ ही भिंडी भी मैंने डाल दिया है पैन में। इसमें साथ ही एक ही साथ मसाले कर लूँगी। आप बोलोगे कि भिंडी कच्ची है उसमें मसाले कैसे करते हो, तो बस आलू भिंडी का भुजिया में पहले भी मसाले कर दो कि बाद में करो, कोई फ़र्क नहीं होता है, भुजिया भुजिया की तरह ही बन जाते हैं। तो फ़िलहाल ये मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रही हूँ, ऐसा कोई बात नहीं कि मेरे पास एक्सपीरियंस नहीं है तो मैं ऐसे ही बोल रही हूँ। फ़िलहाल यहाँ पे मैं धीरे धीरे इसको फ्राई करते रहूँगी, चलाते रहूँगी, फ्राई करते रहूँगी। तो बस ये एक बार फ्राई हो जाए तो बस सॉफ्ट हो जाए तो ये आलू भिंडी की भुजिया जो है वो रेडी हो जाएगा। फ़िलहाल दाल मैंने चढ़ा के रखा है और साइड बाय साइड में आटा लगा रही हूँ रोटी के लिए, क्योंकि सबको मैं पराठा के लिए पूछे थे लेकिन सबको ही मना कर दिया, बोला नहीं रोटी खानी है। तो बस रोटी के लिए आटा लगा रही हूँ मैं यहाँ पे फ़िलहाल और इसके बाद मैं रोटियाँ बनाना स्टार्ट करूँगी। एक्चुअली इतना मेहनत इसलिए लग रहा है ना आटा गूंदने में, क्योंकि ये मिक्स्ड आटा है, मतलब इन द सेंस मल्टीग्रेन आटा है और इसमें ना उतना गेहूं का आटा की तरह झटपट नहीं बनते, थोड़ा सा समय दे के बनाने पड़ते हैं, समय दे के आटा लगाने पड़ते हैं। तो बस यहाँ पे आटा मैंने लगा लिया था और इसके साथ साथ यहाँ पे जो भिंडी आलू का फ्राई करने रखी थी वो भी ऑलमोस्ट डन हो गया है। दाल में रखी हूँ यहाँ पे, दाल भी हो गया है, उसको तड़का लगा देंगे दाल में। लेकिन फ़िलहाल तो मैं यहाँ पे बना रही हूँ रोटी और गर्मा गर्म फुलके बनाने का मज़ा ही कुछ और है। तो फ़िलहाल यहाँ पे मैं बना रही हूँ गर्मा गर्म फुलके और उसके साथ है दाल, भिंडी आलू का भुजिया और थोड़ी सी अचार सबको ही चाहिए तो थोड़ी सी अचार ले लेगा। तो बस यहाँ पे अब रोटियाँ देखिए फटाफट से बना रही हूँ मैं। एक्चुअली आज इतनी जल्दी में हूँ ना कि मैं आप लोगों से बात तक नहीं किया। आप लोग हमेशा बोलते हो कि दी आप बात नहीं करते हो, तो बात कैसे करूँ, मतलब इतना ज़्यादा वर्कलोड है ना अभी सुबह सुबह, क्योंकि हस्बैंड को भी निकलना है, जाना है काम पे, तो मुझे भी उनके अकॉर्डिंग चलना होता है। तो इसीलिए ना सुबह में किसी से फ़ोन करके या किसी से बात करने का मूड नहीं होती है मुझे। तो फ़िलहाल यहाँ पे मैं रोटियाँ सेक रही हूँ पूरी तरह से। और भिंडी आलू भुजिया के साथ ना पराठे बड़े अच्छे लगते हैं खाने में, तो बहुत बड़ा टेस्टी लगता है। लेकिन आप लोग जानते ही हो कि मेरे घर में पराठे थोड़ा सा अवॉइड किया जाता है। पूरी पराठा दो चार दिन बन जाए तो फिर वापस से रोटी में आ जाते हैं। तो हस्बैंड इस बीच आ गए हैं, तो उनका कहने का मतलब है कि और कितना देर है, तो बस मैं उनके लिए breakfast लगाऊंगी सबसे पहले। तो फ़िलहाल भिंडी आलू का भुजिया भी हो गया है, रोटी भी मैंने सेक लिया है फटाफट से सारे रोटियाँ। तो चलिए ये था हम लोगों की breakfast. मैंने breakfast थाली लगा दी है, तो बस हस्बैंड को breakfast दे दिए हैं। ये मेरी breakfast है, तो चलिए मैं भी breakfast कर लेती हूँ और उसके बाद और काम पड़े हैं। मैंने कुछ घर का काम नहीं किया, सीधा आ गई थी किचन में। तो फ़िलहाल यहाँ पे ना जितने सारे कपड़े मैं लगाई थी एक दो दिन से, तो सारे कपड़े सूख गए। और आज तो धूप है, बारिश है नहीं, बारिश के बारिश के वजह से ना वो सूख ही नहीं रहे थे, तो मतलब इसीलिए ना दो तीन दिन से यहीं पे पड़े हुए थे। तो फ़िलहाल आज देखे कि सारे कपड़े मेरे सूख चुके हैं, कुछ कुछ भीगा हुआ है अभी भी, मतलब गीला है, तो मैंने उसको ऐसे ही छोड़ दिया है और मैंने सोचा कि चलो लगे हाथ यहाँ पे प्लांट्स में थोड़ी सी पानी दिया जाए। तो बस आज का ये वीडियो, ये छोटी सी वीडियो मैं यहाँ पे एंड कर रही हूँ। और वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे, कुछ भी पसंद आए, so please do like, share, comment and subscribe which is parama kurmi vlog। ऐसे ही अच्छे अच्छे VIDEOS आपके लिए, vlog आपके लिए लाती रहूँगी मैं, और इसके साथ रेसिपीज़ भी। आज तो कोई रेसिपी दे नहीं सकी मैं एज सच, लेकिन दोपहर को मैं क्या बनाई थी वो कल वाली vlog में आ जाएगा, उसका रेसिपीज़ मैंने शेयर किया है। तो फ़िलहाल बाय बाय, टेक केयर।